हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं परवीन सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार CET एग्जाम के लिए maths की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं और साइंस की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं और आप सभी लोग उन क्लासेस को एंजॉय भी कर रहे होंगे। साथ ही साथ हमने आप सभी लोगों के लिए CET और LDC exam और ssc GD exam को ध्यान में रखते हुए आप लोगों के लिए एक नौकरी प्रोजेक्ट की भी शुरुआत करी थी, जिसकी जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल वीडियो भी देख सकते हो। साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया गया है व्हाट्सअप, उस पर आप मैसेज भी कर सकते हो। हमने कल लास्ट क्लास के अंदर एक क्वेश्चन दिया गया था आप लोगों को कि अगर किसी वस्तु को बेचने पर एक आदमी को उसके विक्रय मूल्य के 25% के बराबर लाभ होता है तो बताइए लाभ प्रतिशत जो है वो कितना है। यानी अगर कोई वस्तु है वो आप 100 रुपये में बेच रहे हो तो आपको 25 रुपये का लाभ हो रहा है, तो बताओ कि उसका जो लाभ प्रतिशत है, रियल लाभ प्रतिशत है, वो कितना है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा मैं आपके सामने सॉल्व कर रहा हूं तो आपको पता चल जाएगा। अगर किसी विद्यार्थी ने किया है तो वो चेक भी कर लेवे कि अपना उनके द्वारा किया गया मेथड सही था या नहीं। तो मान लीजिए कि विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस जो है वो 100 रुपये है। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो लाभ है वो कितना होगा, 100 का 25% यानी कि 25 रुपये। ठीक है, तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, यानी कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगी। तो कॉस्ट प्राइस आपको पता होगा क्या करते हैं, सेलिंग प्राइस माइनस लाभ, यानी 100 माइनस 75 कितना आ जाएगा, पच्चीस, पिचहत्तर रुपये, सॉरी 100 माइनस 25 यानी 75 रुपये। और लाभ प्रतिशत होता क्या है, लाभ प्रतिशत होता है लाभ कितना हो रहा है 25 बट्टे क्रय मूल्य कितना है 75 गुणा 100, ये कट जाएगा, कट के कितना आएगा 25 तिया 75, 3 से ये 100 कटेगा तो आंसर आ जाएगा 33 सही एक बटे तीन प्रतिशत। कितना आएगा 33 सही एक बटे तीन प्रतिशत, यानी ऑप्शन डी अपना एकदम सही है, किसी भी प्रकार का गलत कोई नहीं है। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो आपका आंसर आ चुका है 33 सही एक बटे तीन प्रतिशत, यानी ऑप्शन डी आपका सही है। तो जिस भी विद्यार्थी ने सॉल्व किया वो चेक कर लेवे कि उनका आंसर डी आ रहा था या नहीं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आज के एक पहले क्वेश्चन की और, और पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर है। और क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक व्यापारी ने संपत्ति उसके मूल कीमत के तीन पाँचवें भाग में, यानी कि तीन बटे पाँचवें भाग, तीन सहित पांचवा भाग होता है ना, तीन बटे पाँच वो भाग, ठीक है। तो तीन पाँचवें भाग में खरीदी और उसे मूल कीमत से, उसकी जो मूल कीमत थी उससे पाँच प्रतिशत अधिक, कितने पर, पाँच परसेंट अधिक पर बेच दिया। तो इस पूरे सौदे के अंदर जो लाभ प्रतिशत है वो कितना है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे देखिएगा। उससे पहले आपके लिए मैं समय स्टार्ट कर देता हूं। तो आपका समय होता है स्टार्ट, करिए इस क्वेश्चन को सॉल्व जल्दी से जल्दी। और जैसे ही आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाए इसका आंसर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हमें भी पता चले कि हाँ आपसे ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। ठीक है, चलिए वो क्वेश्चन बहुत ही आसान है, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा इसके अंदर हार्ड एंड फास्ट वाली चीज़ पूछी नहीं गई है आपसे, सिंपल सा क्वेश्चन है। करिए जल्दी से जल्दी। जीवन में बैठे रहने से कुछ नहीं मिलता है, हमें अपने हिस्से की लड़ाई तो खुद लड़नी पड़ती है। बिना लड़े और बिना चले न तो जीवन जिया जा सकता है दोस्तों, न ही जीता जा सकता है। ठीक है, चलिए चार तीन दो एक और ये जीरो, आपका समय हुआ समाप्त। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको इसमें कहा गया है कि एक संपत्ति उसके मूल कीमत के, है ना, तो आपने मान लीजिए कि उसकी जो मूल कीमत है, क्या मूल कीमत, यानी आप ये कह सकते हो कि उसकी रियल वैल्यू सौ रुपये है, अपने अकॉर्डिंग कितनी मान ली, सौ रुपये। तो ये बताइए आपका जो क्रय मूल्य है, जो आपने कॉस्ट प्राइस दिया वो कितना हो जाएगा, तीन बटे पाँचवा भाग, यानी सौ का तीन बटे पाँचवा भाग। तो ये कितना आएगा, पाँच से ये बीस, तो बीस दिया साठ रुपये, है ना। तो कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा, सिक्सटी रुपीज़ आ जाएगा। अब सेलिंग प्राइस कितना आएगा, तो, तो सेलिंग प्राइस कितना आएगा, देखो मूल कीमत से पाँच परसेंट अधिक पर बेचता है, यानी एक सौ पाँच रुपये में बेच रहा है।
कितने में बेच रहा है? एक सौ पाँच रुपये में बेच रहा है। तो इस सौदे में कुल लाभ कितना हुआ ये आपसे पूछा जा रहा है ना। तो कॉस्ट प्राइस कितनी थी? सिक्सटी रुपीज़। सेलिंग प्राइस कितनी है? एक सौ पाँच रुपये। अब आपको बताइए लाभ ही हो रहा है, बिल्कुल। और लाभ प्रतिशत कैसे निकलेगा? तो लाभ, लाभ कितना हो रहा है? एक सौ पाँच माइनस साठ कितना हुआ? पैंतालीस रुपये। ये पैंतालीस रुपये किस पर हो रहा है? सिक्सटी रुपीज़ पर इंटू हंड्रेड। अब करेंगे टाई टाई फीस, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, ठीक है। चार से कटेगा ये कितनी बार? पच्चीस बार, और पच्चीस तिया पिचहत्तर, कितना हो जाएगा? पिचहत्तर हो जाएगा। समझ में आ गई बात? तो अपने ऑप्शन नंबर बी एकदम सही है, किसी भी प्रकार से कहीं भी कोई गलती नहीं है। तो इसका आंसर क्या आएगा? बी आंसर आ जाएगा, पिचहत्तर परसेंट का लाभ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने मान लिया कि मूल कीमत जो थी वो सौ रुपये थी, तो सौ में से कॉस्ट प्राइस उसका तीन बट्टे पाँच है, तो वो अपन ने निकाल लिया, तो वो आया सिक्सटी रुपीज़। अब सेलिंग प्राइस उसने बोला कि जो मूल कीमत है उससे पाँच रुपये ज़्यादा, पाँच परसेंट ज़्यादा, यानी सौ की पाँच परसेंट कितनी होती है? पाँच, तो पाँच रुपये ज़्यादा लेगा, यानी एक सौ पाँच में बेच रहा है सिक्सटी में खरीद कर, तो पैंतालीस रुपये का लाभ उसको हो रहा है। अल्टीमेटली पिचहत्तर परसेंट का लाभ हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, और ये भी एक सिंपल सा क्वेश्चन है, अच्छा सा क्वेश्चन है, करेंगे इस क्वेश्चन को। और इसमें क्या है देखिएगा, क्वेश्चन क्या है, किसी वस्तु को बेचने पर बीस परसेंट का लाभ होता है। कोई भी वस्तु जो है उसको जब अपन बेचते हैं तो बीस परसेंट का लाभ होता है। कितना लाभ हो रहा है? बीस परसेंट का लाभ होता है। यदि दोनों क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य सौ रुपये कम होते, यानी जो भी है उससे अगर सौ रुपये ये कम होते तो चार प्रतिशत अधिक लाभ प्राप्त होता। ठीक है, कितना लाभ प्राप्त होता? चार परसेंट अधिक, बीस परसेंट की जगह चौबीस परसेंट। तो बताओ उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना है। ठीक है, चलिए आप करेंगे इसको सॉल्व। आपका समय हुआ स्टार्ट, करिए इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व। और अगर आप लोग क्लास को एंजॉय करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें, ताकि हमें भी आपसे मोटिवेशन मिले और आप लोगों के लिए लगातार कंटिन्यूअसली क्लास लाने की पूरी कोशिश की जाए। अन्यथा क्या होता है, जैसे ही हम क्लास देखते हैं, अच्छा थोड़े ही बच्चे देख रहे हैं, तो फिर हम ये सोचते हैं ठीक है आज नहीं कल रिकॉर्ड करते हैं। तो ऐसा करने के चक्कर में फिर आपको भी नुकसान है, हमें भी थोड़ा सा डिमोटिवेशन तो होता ही है दोस्तों। देखो ज़िंदगी में कोई भी पूरी हर टाइम मोटिवेट रहे, ऐसा मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल है। तो जब ऐसा पॉसिबल नहीं है तो आपका काम है कि आप हमें लाइक और शेयर और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करा करें कि सर इसका ये आंसर है, इसका ये आंसर है, तो हमें लगता है कि हाँ बच्चे पढ़ रहे हैं और बच्चों को मज़ा आ रहा है, है ना। चलिए, तो ये अपना समय होता है यहाँ पर समाप्त। चार तीन दो एक, समय समाप्त। करते हैं इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व, ठीक है। देखिएगा आप आराम से, आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए कि क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस कितनी है, तो एक तरफ अपन ने मान ली कॉस्ट प्राइस है सौ रुपये, तो बताइए सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी। तो ऑटोमेटिकली बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी सेलिंग प्राइस हो जाएगी एक सौ बीस रुपये। कितनी हो जाएगी? एक सौ बीस रुपये, ठीक है। इसका अगर अनुपात करें सिंपल सा, तो पाँच अनुपात छः आ जाएगा। कितना आ जाएगा? पाँच अनुपात छः आ जाएगा। क्लियर है? चलो अब यहाँ पर इसने बोला है क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य सौ सौ रुपये कम हो जाते तो, है ना। तो आपको जो है यहाँ पर क्या करना है, तो आपको ये जो है हंड्रेड और ये वन ट्वेंटी है, इसको ये ऐसा नहीं मान लेना है कि ये हंड्रेड माइनस हंड्रेड करके जीरो कर दो, नहीं, ये हंड्रेड और वन ट्वेंटी अपन ने रेशियो के अनुपात में माना है, तो आप इनको एक्स एक्स से मल्टीप्लाई कर दो ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं हो, ठीक है। अब तो समझ में आ रहा है, फाइव एक्स जो है क्रय मूल्य है तो छः एक्स क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा। अब six x minus five x कितना होता है, एक एक्स, तो वो क्या हो गया अपना लाभ हो गया। लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है, लाभ एक्स आ रहा है वो बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो five x minus hundred rupees, क्योंकि इसने बोला है हंड्रेड रुपीज़ कम करना है, इंटू हंड्रेड, तब लाभ प्रतिशत कितना होगा, चार अधिक यानी चौबीस हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करना है एक्स के लिए, और क्या करना है, तो कर दीजिए सॉल्व। तो इसका मल्टीप्लाई इधर कर देते हैं, तो चौबीस पंजे कितना हो जाएगा, एक सौ बीस एक्स माइनस ये हो जाएगा चौबीस सौ बराबर ये हो जाएगा सौ एक्स, ये सौ एक्स इधर आ जाएगा और ये इधर चला जाएगा, तो इधर बचेगा बीस एक्स बराबर इधर बचेगा चौबीस सौ, ये जीरो से जीरो, ये दो से कटेगा तो कितना आ रहा है, एक सौ बीस रुपये आएगा। ये किसकी वैल्यू आई, एक्स की, ठीक है। तो क्रय मूल्य कितना था, फाइव एक्स, फाइव एक्स यानी कि बारह पंजे साठ यानी छः सौ रुपये। तो आपका जो गिवन क्वेश्चन है उसका कॉस्ट प्राइस कितना आएगा, क्रय मूल्य कितना आएगा, छः सौ रुपये आ जाएगा। कितना आएगा, छः सौ रुपये आपका आ जाएगा। क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? क्या करा अपन ने भाई, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस जो है वो हंड्रेड और वन ट्वेंटी मान करके उनका अनुपात निकाला तो वो आया फाइव एक्स और सिक्स एक्स, है ना भाई। अनुपात है इसलिए एक्स का मल्टीप्लाई कर सकते हैं दोनों तरफ, दोनों तो के वापस कट जाएगा तो फाइव सिक्स बन जाएगा, और वापस उसका जब बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ और एक सौ बीस बन रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं थी। फिर फाइव एक्स और सिक्स एक्स जो है इसका क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य आ गया। तो फिर अपन ने क्या करा, लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला लगाया, लाभ बटे क्रय मूल्य, और उसने बोला है कि क्रय मूल्य अगर सौ रुपये कम होता है यानी five x minus hundred rupees तो उसको चौबीस परसेंट का लाभ होता। तो लाभ प्रतिशत की जगह अपन बीस की जगह क्या रख दिया, चौबीस रख दिया, तो चौबीस बराबर हो गया एक्स बटे five x minus hundred into hundred. इसको सॉल्व किया तो एक्स की वैल्यू आई एक सौ बीस, तो क्रय मूल्य है फाइव एक्स यानी कि पाँच से मल्टीप्लाई, तो छः सौ रुपये इसका क्रय मूल्य हो गया। क्लियर है आप सभी लोगों के लिए, किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है और ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जिसे ssc ने भी दो तीन बार पूछा है, तो अपन अब इस क्वेश्चन को करेंगे। ये लीजिए आपकी स्क्रीन के सामने है, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, करेंगे इसको। देखिए क्या कह रहा है कि चार रुपये में तीन की दर से नींबू खरीद कर, यानी चार रुपये में तीन नींबू खरीदे और तीन रुपये में चार नींबू की दर से बेच दिए। भाई चार रुपये में, देखो क्वेश्चन क्या है, चार रुपये में कितने नींबू खरीदे, तीन, और फिर क्या करा, तीन रुपये में चार नींबू बेच दिए, ठीक है। तो बताओ जो भाई सीधा सीधा दिख रहा है हानि तो हुई है, तो बताओ कि जो हानि प्रतिशत है वो कितना होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। और इस क्वेश्चन को जो है आप अगर करना चाहो तो बेसिक से भी कर सकते हो कि एक रुपये का कितना नींबू, फिर यहाँ एक रुपये का कितना नींबू बेचा है ना, उससे भी कर सकते हो। और बाकी आप एक ट्रिक भी मैं बताने वाला हूँ, तो आप इसको ट्राई करिए। ये लीजिए आपका समय होता है स्टार्ट, आप आसानी से इसको ट्राई करिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आपने इसको थोड़ा सा ध्यान दे करके सॉल्व कर दिया तो आपका आंसर आ जाएगा, कहीं भी नहीं अटकेगा ये क्वेश्चन। सिंपल सा क्वेश्चन है और हिंट भी दे दिया, एक रुपये में कितने नींबू खरीदे और एक रुपये में कितने नींबू बेचे, उससे कर लो तो भी हो जाएगा इसका आंसर तो, है ना। बाकी मैं तो आपको ये डायरेक्ट ट्रिक से बताऊंगा कैसे करेंगे, देखिएगा अभी मस्त सिंपल तरीका एकदम।
और जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो यही ट्रिक लगाना, आंसर जल्दी से जल्दी निकलेगा आपका। करिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन ssc ने railway में और अपने rajasthan के भी कई एग्जाम्स में ऐसा क्वेश्चन आ चुका है। तो इस क्वेश्चन को करना ज़रूरी है क्योंकि CET में इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, चलिए करिएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है। छः पाँच चार तीन दो एक जीरो, समय समाप्त। देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको क्या करना है कि चार रुपये में कितने नींबू खरीदे थे? तीन। और तीन रुपये में कितने नींबू बेचे थे? चार, है ना। फिर इनका कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई। क्लियर है? ये ऐसे, मतलब जितने रुपए थे पहले उनका मल्टीप्लाई करोगे, बाद में कितनी संख्या है उससे, और बाद वाले रुपये को मल्टीप्लाई करोगे पहले वाली संख्या से, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो कितना आ जाएगा? ये आया नाइन और ये आ जाएगा सिक्सटीन। ठीक है, अब इसका आंसर क्या होगा? तो जो ये आपका नाइन है इसमें से इसको माइनस करोगे, यानी जो भी इधर आ रहा है ना, इधर ये जो आप कह सकते हो कॉस्ट प्राइस है इधर वाली, और इधर वाली होती है सेलिंग प्राइस। तो नौ माइनस सोलह कितना हुआ? माइनस का सात, डिवाइड बाय क्या करोगे? सोलह। ठीक है, ये वाली, ये जो सेलिंग प्राइस आपको, चलो इधर कंफ्यूज हो जाओगे, ये कोई कुछ नहीं है, ठीक है, कुछ नहीं है ये, बस ऐसे ही। तो जो भी आपका इधर आ रहा है ना, ये इसको आप नीचे लिख दोगे, इंटू सौ कर दोगे। ठीक है, अब आप इसको सॉल्व करिए तो क्या इतना बार, कितनी बार कटेगा? चार चौक सोलह और चार से ये पच्चीस, और पच्चीस सत्ते कितना होता है? तो पच्चीस पच्चीस चिंग एक सौ पचास, पच्चीस सत्ते एक सौ पिचहत्तर बट्टे चार, चार का डिवाइड करोगे तो देखो माइनस साइन आएगा, फिर चार चौक सोलह, एक और पाँच पंद्रह, यानी चार तिया बारह, तो बचेगा कितना? पंद्रह माइनस बारह तीन, तो तीन बट्टे चार। तो ये आपका आ गया आंसर। कितना आया? तैंतालीस सही तीन बटे चार। ये माइनस साइन केवल ये शो कर रहा है कि ये जो आपका आंसर आया है ये हानि प्रतिशत में आया है। क्या आया है? हानि प्रतिशत के अंदर आया है, और बाकी इस नेगेटिव साइन का कोई मीनिंग नहीं है। तो अपना ये ऑप्शन बी एकदम करेक्टली सही हो जाएगा, फोर्टी थ्री सही तीन बटे चार। ठीक है, बाकी आप इसको जो है देखो, ये तो अपना हुआ ट्रिक मेथड। क्या हुआ? ट्रिक मेथड। ठीक है, डायरेक्ट तो इससे करना है, बाकी आप इसमें ये भी कर सकते हो। अब यहाँ पर आप जो है क्या करोगे, एक रुपये का कितना नींबू आएगा तो तीन बटे चार, और इधर एक रुपये का कितना नींबू आएगा तो चार बटे तीन, ठीक है। इसको फिर जो है आप तीन बटे चार माइनस चार बटे तीन अपॉन में तीन बटे चार इंटू हंड्रेड करके भी इसी प्रकार से सॉल्व करके आप इसका आंसर भी निकाल सकते हो, है ना। समझ में आ गई बात। मतलब भाई एक नींबू का क्रय मूल्य कितना है और एक नींबू का विक्रय मूल्य कितना है वो निकाल लो, फिर उससे सॉल्व करो, तब भी आपको हानि प्रतिशत तो पता ही चली जाएगी, क्योंकि एक नींबू पर जो हानि हो रही होगी वही उसका ही तो भाई आंसर निकलेगा ना, है ना। एक नींबू पर हानि हो रही होगी उतनी उतनी ही तो हो रही होगी तीनों पे, तो वो तो अल्टीमेटली मल्टीप्लाई होकर आंसर आ जाता है, आपको पता ही होगा। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने ये कॉन्सेप्ट पहले भी बताया कैसे एकांकी जो नियम वाले होते हैं वो कैसे सॉल्व किए जा सकते हैं। तो एक नींबू का क्रय मूल्य निकालो और एक नींबू का विक्रय मूल्य निकालो, फिर उससे आप जो है लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत वाला जो भी फॉर्मूला आपको लगाना है वो लगा दो। कॉमन सेंस है, हानि हो रही है सीधी सी तो हानि प्रतिशत का लगाना, लाभ प्रतिशत दिखे तो लाभ प्रतिशत का लगा देना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि किसी वस्तु को अगर हम उनसत्तर रुपये में बेचने पर, कितने में, सिक्सटी नाइन रुपीज़ में बेचने पर आठ प्रतिशत की हानि होती है, ठीक है। किसी वस्तु को अगर मैं उनसत्तर रुपये में बेच रहा हूँ तो मुझे आठ रुपये की, आठ प्रतिशत की हानि हो रही है। और यदि उस वस्तु को मैं अठहत्तर रुपये में बेचता हूँ, कितने में, सेवेंटी एट रुपीज़ में, तो मुझे बताना है कि उसको लाभ होगा या हानि होगी। तो अल्टीमेटली क्या है, पहले उस वस्तु का क्रय मूल्य निकाल लें, फिर उस क्रय मूल्य और सेवेंटी एट का डिफरेंस देख लेंगे, लाभ हो रहा है या हानि हो रही है, उससे अपना आंसर आ जाएगा, है ना। चलिए तो इस क्वेश्चन को करेंगे आप सभी लोग। ये लीजिए आपका समय हुआ स्टार्ट, करिएगा इस क्वेश्चन को जल्दी से। सिंपल सा क्वेश्चन है, करिए इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी। और इसके अंदर जो है आप अनुपात वाला मेथड भी लगा सकते हो, आपकी इच्छा करे तो, आपकी इच्छा करे तो आप इसको बेसिक से सॉल्व करिए, आपकी इच्छा करे तो और कोई मेथड से यूज करिए। मैं भी आपको जो है सभी मेथड्स के बारे में लगभग सभी क्वेश्चंस में पिछले तीन चार लेक्चर्स के अंदर अपन यही समझ रहे हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस में आप किस टाइप का मेथड लगा सकते हो, ताकि आपके आंसर जो है वो जल्दी से जल्दी आ जाए, है ना। यही सीख रहे हैं अपन। तो अब जो है आपका टाइम आ चुका है, आप जो है इसके अंदर आप इस नियम का यूज कर सकते हो। कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करोगे वो आपके ऊपर है। करिए इस कॉन्सेप्ट को यूज, यहाँ पर किसी भी एक कॉन्सेप्ट को और आंसर निकालिए जल्दी से जल्दी करिए। आपका समय हो रहा है समाप्त, जल्दी करिएगा।
कंप्लीट, समय सीमा समाप्त। ठीक है, चलिए देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या करेंगे। इस क्वेश्चन में देखिए मैं आपको अनुपात समानुपात वाले कॉन्सेप्ट से करवा देता हूँ। भाई अगर ये सिक्सटी नाइन रुपीज़ में बेचने पर आठ परसेंट की हानि हो रही है, इसका मतलब जो भी क्रय मूल्य है उसका ये नाइन्टी टू परसेंट की वैल्यू दे रखी है अपने को। क्या ये सिक्सटी नाइन रुपीज़ उसकी नाइन्टी टू परसेंट ही तो हुआ। अब इसका समानुपात हो जाएगा, ये जो सेवेंटी एट है ये कितने प्रतिशत है ये मुझे अगर पता चल गया, सौ से कम हुआ तो हानि हुई है, सौ से ज़्यादा हुआ तो लाभ हुआ है। क्लियर है ना? बस अब यही तो सॉल्व करना है मुझे। तो अब सॉल्व करने के लिए क्या करोगे, मिडल वालों का मल्टीप्लाई और कॉर्नर वालों का मल्टीप्लाई। क्लियर है? तो ये हो जाएगा कितना, sixty nine x is equal to ninety two into seventy eight. ठीक है, तेरह से डिवाइड कर दो, तेरह से सॉरी तीन से कर दो पहले तो, अगर हो रहा हो तो तीन से हो जाएगा ना। ये देखो तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, और ये तीन से कितनी बार होगा, तो तीन दूनी छः और तीन चिंग अठारह। ठीक है, फिर अब ये तेईस से हो जाएगा कितनी बार, चार बार, है ना। और x बराबर क्या आ जाएगा, तो चार चिंग चौबीस, हासिल लगी दो, चार दूनी आठ और दो दस, यानी एक सौ चार, एक सौ चार परसेंट। इसका मतलब एक सौ चार आया है यहाँ पे। भाई नाइन्टी टू परसेंट क्या था कि ये जो सिक्सटी नाइन है ये उस वस्तु का नाइन्टी टू परसेंट है, जितने की वो वस्तु है उसका नाइन्टी टू परसेंट। तो सेवेंटी एट कितना परसेंट है, एक सौ चार परसेंट है। एक सौ चार परसेंट का मतलब हुआ चार प्रतिशत अपने को क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। यानी ऑप्शन बी अपना एकदम सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है? कैसे आया वो समझ में आ गया? वापस सुन लीजिए भाई, सिक्सटी नाइन रुपीज़ में बेचने पर आठ परसेंट की हानि हो रही है, तो आठ परसेंट हानि का मतलब क्या होता है? आठ परसेंट हानि का मतलब है कि आप उस वस्तु को उस वस्तु के मूल्य से आठ परसेंट कम में बेच रहे हो। आठ परसेंट कम का मतलब नाइन्टी टू परसेंट में बेच रहे हो, है ना। तो अगर उनसत्तर रुपये नाइन्टी टू परसेंट है तो अठहत्तर रुपये कितने परसेंट है ये मुझे पता लगाना था। तो मैंने क्या करा, अनुपात समानुपात का कॉन्सेप्ट लगा दिया कि सिक्सटी नाइन अनुपात में किसके बराबर है, नाइन्टी टू परसेंट के, तो सेवेंटी एट कितने अनुपात के बराबर होगा, तो वो एक सौ चार परसेंट के बराबर आ रहा है। एक सौ चार परसेंट का मतलब क्या है, सौ से ज़्यादा, सौ से ज़्यादा यानी उसको लाभ होगा, सौ से कम होता तो हानि होती। सौ है इसका मतलब एग्जैक्ट क्रय मूल्य, क्रय मूल्य ही अगर आ जाता तो न लाभ न हानि हो जाती, लेकिन यहाँ आ रहा है एक सौ चार यानी चार परसेंट का लाभ हो रहा है, चार परसेंट ज़्यादा मिल रहा है। क्लियर हुआ? चलिए बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ये एक बेहतरीन सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन भी है ये, ठीक है, इसको समझिएगा क्या कह रहा है। देखो क्वेश्चन कह रहा है ए बी को 10% की हानि से कोई वस्तु पैंतालीस हजार रुपये में बेचता है, ठीक है। ए जो है वो बी को 10% की हानि से, कितने, 10% की हानि के साथ में किसी वस्तु को पैंतालीस हजार रुपये में बेच देता है। 10% हानि पर भी पैंतालीस हजार, इसका मतलब उस वस्तु का 90% ये वैल्यू कितना है, पैंतालीस हजार, 90% वैल्यू उसकी पैंतालीस हजार है, ठीक है। चलो बी इसे फिर क्या करता है, सी को इतने मूल्य पर बेचता है, सी को बेच रहा है लेकिन कितने मूल्य पर, तो इतने मूल्य पर बेचता है जितने पर बेचने से ए को 10% का लाभ हुआ होता है। क्या हुआ होता है, ए को जितन 10% की हानि पर बेच रहा था उसकी जगह ये कह रहा है कि बी इसे सी को इतने में बेच रहा है, सी को, कि ए को 10% का लाभ हो जाए, है ना। तो बताओ अल्टीमेटली बी को कितने प्रतिशत का लाभ होता है, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। चलिए तो देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, उससे पहले आपका समय होता है स्टार्ट, आप करेंगे इसको जल्दी से, उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ। आपका समय हो चुका है स्टार्ट, जल्दी से जल्दी इस क्वेश्चन को करिएगा। और ये सिंपल सा क्वेश्चन है, जो अभी पीछे अपन ने एक दो कॉन्सेप्ट सीखे हैं उन्हीं को मिक्स करके ये क्वेश्चन बनाया गया है, थोड़ा सा और कुछ नहीं है, करोगे तो आपके समझ में आ जाएगा, ठीक है। करिए जल्दी से जल्दी इसका आंसर निकालिए। आधा टाइम तो चला गया है आपका, आधा टाइम रहा है। एग्जाम में भी देख लो आपके टाइम आते जा रहा है, बस दिसंबर के बाद में जनवरी और मिलेगा, दिसंबर जनवरी दो महीने और है, नवंबर तो पूरा होते जा रहा है धीरे धीरे, देख लो आज 11 नवंबर हो चुकी है, है ना। तो टाइम जाता है पता नहीं चल रहा है, देख लो दस ग्यारह नवंबर आ चुकी है, नवंबर महीना भी कंप्लीट होने वाला है, 19 दिन ही रहे। 4 3 2 1, समय समाप्त। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अब इसने क्या बोला, 10% की हानि से अगर कोई वस्तु पैंतालीस हज़ार, इसका मतलब 90% उस वस्तु का पैंतालीस हज़ार के बराबर है, तो 100% कितना हो जाएगा, तो 100% हो जाएगा पैंतालीस हज़ार गुणा सौ बटे नब्बे। क्यों? एक परसेंट बराबर होगा पैंतालीस हज़ार बटे नब्बे, सौ परसेंट यानी सौ से गुणा। अब इससे सॉल्व करेंगे तो ये जीरो से जीरो, फिर ये नौ से काटेगा पाँच बार, है ना, नौ पंजे पैंतालीस। अब ये कितना आ गया तो फिर तो ये आ गया आपके पास में पचास हज़ार रुपये। कितना आ गया? पचास हज़ार रुपये। यानी ए जो है वो कितने में खरीदता है उस वस्तु को? पचास हज़ार रुपये में खरीद रहा है। अब इसने बोला सी को वो कितने में बेच रहा है? जितने में ए को दस परसेंट का लाभ हो। ए को दस परसेंट का लाभ कब होगा? तो ए का दस परसेंट का लाभ तब होगा जब वो पचास हज़ार की वस्तु को कितने में बेचे? पचपन हज़ार में, है ना भाई। एक सौ दस, दस परसेंट का मतलब यही हुआ, और ये डबल जीरो से डबल जीरो उड़ा, ग्यारह पंजे पचपन और एक दो तीन जीरो, यानी पचपन हज़ार रुपये। तो दस परसेंट लाभ पर बेच रहा है यानी पचपन हज़ार रुपये। तो ये पचपन हज़ार रुपये किसका हुआ? सी की वैल्यू आई है ना, ये तो सी का प्राइस है और ये ए ने दिया था वो प्राइस है। अब बी का प्राइस कितना है? तो बी का जो आपका प्राइस है वो तो कितना है, बी का प्राइस कितना है, ये रहा पैंतालीस हज़ार। तो ए, बी और सी तीनों के जो खुद ने पे किए वो पैसे आ चुके हैं। अब पूछ रहा है कि बी को कितने प्रतिशत लाभ होगा, तो बी का पहले लाभ तो पता हो, है ना। और बी का लाभ कितना होगा, तो भाई बी का लाभ देखो, बी ने खरीदा कितने में, पैंतालीस हज़ार में, बेचा कितने में, पचपन हज़ार में, यानी लाभ कितना हुआ दस हज़ार का। कितने का, दस हज़ार रुपये का, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा, तो लाभ प्रतिशत हो जाएगा दस हज़ार डिवाइड बाय कितना पर, पैंतालीस हज़ार पर, है ना। बी का क्रम मूल्य कितना है, पैंतालीस हज़ार, इसलिए डिवाइड करेंगे पैंतालीस हज़ार से इंटू सौ। अब तीन जीरो से तीन जीरो उड़ गया, पाँच दूनी दस, पाँच नब्बे पैंतालीस, यानी कि कितना आएगा ये, तो ये आ जाएगा दो सौ बट्टे नौ प्रतिशत। कितना आएगा, दो सौ बट्टे नौ प्रतिशत आ जाएगा, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। तो ऑप्शन सी कैसे आएगा, दो सौ बट्टे नौ प्रतिशत, वो मैंने आपको बता दिया। भाई बी का सेलिंग कॉस्ट प्राइस कितना था, पैंतालीस हज़ार रुपये, सेलिंग प्राइस है पचपन हज़ार, तो दस हज़ार का फायदा हो रहा है। दस पर दस हज़ार का मतलब दो सौ बट्टे नौ परसेंट है पैंतालीस हज़ार का। समझ में आ गई बात, इसलिए इसको इतना लाभ हो रहा है। कितना लाभ हो रहा है, दो सौ बट्टे नौ प्रतिशत लाभ हो रहा है।
ठीक है दोस्तों, तो आप सभी लोगों को ये टॉपिक भी समझ में आ चुका होगा। इसी के साथ में अपना ये टॉपिक लाभ और हानि कंप्लीट होता है। तो अपन ने प्रतिशतता और लाभ हानि जो अंक गणित के टॉपिक है उनको भी कंप्लीट कर दिया है। अब आप लोगों को कौन सा नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Love you all of you, please take care and please share with your friends. जय हिंद, जय भारत।